Hello students, myself Manoj Sharma, team botany CLC Sikar. बेटा आपकी DCM test series I hope बहुत अच्छे आपके पेपर्स जा रहे हैं, बहुत अच्छे से आप परफॉर्म कर रहे हो। सारे के सारे पेपर जो हैं वो आपके क्या हैं, एनसीईआरटी बेस्ड हैं, NEET ओरिएंटेड आपका बेटा क्या है, पेपर है। आज का DCM 08 जो आपके क्या है, BOTANY का अपन डिस्कशन करेंगे। पूरा पेपर बेटा आपके कहां से रहा, एनसीईआरटी से रहा, और मैक्सिमम आपके ट्राई की गई है कि सारे के सारे क्वेश्चन जो हैं कहीं ना कहीं किसी ना किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे गए हैं और आपके क्या है, NEET ओरिएंटेड हैं और कहीं ना कहीं आपके टच करते हैं काय को, एनसीईआरटी को। आ रही है बात समझ में? बेटा अब ये टाइम है आपके काय को, प्रिपरेशन को फाइनल शेप देने का, और इससे अच्छा, इससे Best पेपर्स जो आपके CLC DCM के हो रहे हैं बेटा कहीं भी नहीं मिल सकते। क्यों? अपने सारे पेपर जो अपन फ्रेम कर रहे हैं वो आपके सीधे क्या है, एनसीईआरटी बेस्ड हैं, सीधे कहीं ना कहीं एनसीईआरटी से अपन क्या उठा रहे हैं, लाइंस उठा रहे हैं। तो I hope आपके पेपर बहुत अच्छे हो रहे हैं। फिर भी आपके कोई भी दिक्कत है तो आप डिप्रेस ना हो, सीधे बॉट से आप बॉस से व्हाट्सएप के थ्रू, आप क्या है कॉल के थ्रू, या डायरेक्ट आप पर्सनल मिलना चाहो तो पर्सनल, जो भी आपकी समस्या है उसको सॉल्व करें। आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी है और बहुत अच्छा आप परफॉर्म करने वाले हो बेटा। NEET 2021 आपका है, कहीं भी कोई भी दिक्कत नहीं है। DCM को आप कंटिन्यू करें, सारे के सारे पेपर जो हैं वो कहीं ना कहीं आपके कॉन्सेप्चुअल हैं, कहीं ना कहीं आपके कहाँ NEET को क्या कर रहे हैं बेटा, टच कर रहे हैं। ओके, तो किसी भी बात की कोई भी टेंशन ना लें, डिप्रेस ना हो। एक दो क्वेश्चन अगर आपके बाई मिस्टेक कैसे भी आपके गलत हो गए तो उसको सॉल्यूशन के जरिए अपन क्या कर लेंगे बेटा, सॉल्व कर लेंगे। तो कहीं भी आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो चलो आज अपन डिस्कस करते हैं आज का अपना मेजर जो है 08 और BOTANY का पेपर अपन क्या करने जा रहे हैं बेटा, डिस्कस करने जा रहे हैं। Question number 151, the functional ADA, the functional ADA cDNA can be introduced into the cells of the patient by using a vector. अब देखो यहां जो आपकी बात हो रही है वो आपके किसकी हो रही है, ह्यूमन की। और इतना आपको क्वेश्चन को देखते ही बेटा समझ में आ गया होगा कि यहां अपन बात कर रहे हैं किसकी, जीन थेरेपी की। ठीक है, जीन थेरेपी जो है वो आपके सबसे पहले एससीआईडी डिजीज में आपके की गई थी, वो भी आपके क्या है, 4 ईयर गर्ल्स जो है उसमें आपके क्या है, SCID disease, severe combined immunodeficiency deficiency disease जो थी उसके आपके ट्रीटमेंट में इसको क्या किया गया था, यूज किया गया था। तो यहाँ वेक्टर की फॉर्म में जो आपने काम में लिया था बेटा वो आपके कौन था, रिट्रोवायरस। कौन था, रिट्रोवायरस। ठीक है, तो यहाँ आंसर जो है वो बेटा आपके कौन होगा, retrovirus. E coli generally bacteria है, यहां से आपके कौन, प्लाज्मिड आपके अपन आइसोलेट करते हैं और ये आपके क्या होते हैं, जनरल वेक्टर होते हैं। लेकिन यहाँ प्लाज्मिड जो काम में लिए जाते हैं बेटा वो रिकंस्ट्रक्टेड होते हैं, यानी कि इनमें अपन क्या है, कुछ ना कुछ चीजें अपन बाहर से इन विट्रो मीडियम में क्या करते हैं, ऐड करते हैं। जैसे सबसे ज्यादा यूज में जो आप लेते हो वो आपके कौन है, पीबीआर 322।
ठीक है। यहां आपके एग्रोबैक्टीरियम जो दिया हुआ है वो आपके क्या है, इससे अपन टीआई प्लाज्मिड लेते हैं जो वेक्टर का काम करता है आपके बेटा किसमें, प्लांट्स में। तो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर जो है, यानी कि अपन क्या है, ह्यूमन में जो वेक्टर का काम करता है वो आपके कौन है बेटा, रिट्रोवायरस। तो फर्स्ट का जो आंसर जाएगा वो आपके कौन जाएगा, रिट्रोवायरस। फिर अपन बात करें नेक्स्ट आपके जो भी आपके क्या है क्वेश्चन है, which is not a symptom of viral infection in plants. Plants में वायरल इन्फेक्शन की बेटा आपसे क्या कर रहा है, बात कर रहा है, यानी कि कौन सा सिम्टम जो है प्लांट में काय से वायरल इन्फेक्शन से रिलेटेड नहीं है। तो आप कहोगे ड्वार्फिंग एंड स्टंटेड ग्रोथ, बौनापन तथा अवरुद्ध वृद्धि, बिल्कुल आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ है। मोजेक फॉर्मेशन बिल्कुल आपके होता है। लीफ रोलिंग एंड कर्लिंग बिल्कुल आपकी होती है। तो क्या नहीं होता, पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिजीज, इसको अपन शॉर्ट में बोलते हैं क्या बेटा, पीएसटीडी। किसकी वजह से होती है, वायरॉइड्स की वजह से, ठीक है। वायरॉइड्स में आप कहते हो जो डीएनए है उस पे और आरएनए जो है उस पे आपके क्या नहीं होता, आरएनए जो है बेटा यहाँ आपके क्या रहेगा, नेक्ड, क्या रहेगा, नेक्ड, यानी कि यहाँ कैप्सिड जो है वो आपके क्या है बेटा, एब्सेंट है। इसके अलावा आप क्या कहोगे कि अगर यहां अपन बात करें तो इसकी डिस्कवरी जो है वो आपके किसने की थी, टीओ डायनर ने। इसके अलावा और आप बात करना चाहो तो इन्फेक्शियस प्रोटीन पार्टिकल आपके कौन होते हैं, प्रियॉन्स। तो ये तीनों तो बेटा आपके क्या हैं, रिलेटेड हैं, रिलेटेड कौन नहीं है, फोर्थ। तो यहां आंसर चला जाएगा कौन, फोर्थ। क्यों, क्योंकि पीएसटीडी आपके करता है कौन, वायरॉइड्स, ना कि वायरस। फिर अपन चलें बेटा, which of the following is related with DNA fingerprinting. देखो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग से रिलेटेड कौन है, तो फर्स्ट ही ऑप्शन आपको क्या दिया है, VNTR, variable number tandem repeat, ठीक है। तो आप क्या कहते हो कि अगर अपन बात करें काय की, नाइट्रोजनस बेस की, तो यहां जो आप काटोगे तो यहां ये टेंडम जो आपके क्या हो रहे हैं, रिपीट हो रहे हैं, रिपीटेटिव डीएनए सीक्वेंस होती है, वो आपके हर आपके इंडिविजुअल में आपके क्या होती है, अलग अलग होती है, और यही बेस है आपके काय का बेटा, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का। तो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग से रिलेटेड आपके कौन है, वीएनटीआर। आरएनए पॉलीमरेज आपके काय में, ट्रांसक्रिप्शन जो है उसमें आपके क्या आएंगे, काम में आएंगे। फिर आप कहोगे क्या, टिश्यू कल्चरिंग, वो एक अलग ही प्रोसेस है, और वेक्टर्स जो है इनको आप काम में लेते हो किसमें, बायोटेक में। तो यहाँ आंसर बेटा जाएगा आपके कौन, VNTR, variable number tandem repeats. Next question की ओर बेटा अपन चलते हैं। तो आप कहोगे perisperm is differ from endosperm. देखो पहली बात पेरिस्पर्म आपके क्या होता है, तो आप क्या कहोगे पेरिस्पर्म बेटा क्या है, रेसिड्यूअल, अवशेषी आपके क्या है, न्यूसिलस।
रेसिडुअल आपके क्या है, न्यूसिलस। न्यूसिलस आप जानते ही हो काय में मिलता है, ओव्यूल में मिलता है, और न्यूट्रिटिव क्या होता है, टिश्यू होता है, जो आपके कैसा है, टू एन, ठीक है। ये आपके क्या है, न्यूट्रिटिव आपके क्या है, टिश्यू है। न्यूट्रिटिव बेटा आपके क्या है, टिश्यू है, ठीक है। इसके अलावा एंडोस्पर्म जो है वो भी आपके क्या होता है बेटा, न्यूट्रिटिव होता है। लेकिन एंडोस्पर्म में आप क्या कहते हो कि एक तो आपके होता है मेल गैमेट, ठीक है, ये आपके कैसा होता है एन, और दो आपकी आती हैं क्या, पोलर न्यूक्लियाई, जो आपके काय से फर्टिलाइजेशन जो है उससे जस्ट पहले आपके कैसी हो जाती हैं, टू एन। तो यहाँ टू एन और एन आपके क्या हो जाएगा, थ्री एन। ये थ्री एन जो है वो आपके क्या है, पी ई एन। ये पी ई एन आगे चल के आपके क्या का एंडोस्पर्म का क्या करेगा, फॉर्मेशन। तो सीधी सी बात है बेटा, न्यूसिलस जो है वो आपके क्या है, टू एन है, और एंडोस्पर्म जो है वो आपके क्या है, थ्री एन है। तो ये कह रहा है perisperm differ, differ from endosperm in being a diploid tissue, सही है, क्योंकि एंडोस्पर्म जो है वो बेटा आपके क्या है, थ्री एन है। तो ये आंसर आपके सही हो गया। Its formation by fusion of secondary nucleus with several sperms, ये आपके किसके लिए, पेरिस्पर्म के लिए नहीं है, किसके लिए, एंडोस्पर्म के लिए। बीइंग ए हैप्लॉइड टिश्यू नहीं, हैप्लॉइड केवल क्या होते हैं, गैमेट्स होते हैं। हैविंग नो रिजर्व फूड नहीं, न्यूट्रिटिव टिश्यू है तो रिजर्व फूड तो इसमें है ही है। तो यहाँ आंसर आपके चला जाएगा बेटा कौन सा, फर्स्ट। नेक्स्ट अगर अपन क्वेश्चन की बात करें तो आप कहोगे find the wrongly match pair, गलत सुमेलित युग्म को चुनिए। पहला है एंडेमिक, सही है, कोई पर्टिकुलर आपके स्पीसीज कोई पर्टिकुलर एरिया में ही आपके क्या हो, प्रेजेंट हो, बाकी वो कहीं भी ना मिले तो इसको आप कहोगे क्या, एंडेमिक। जैसे मेटासिकोया जो है वो आपके कहाँ पाया जाता है, चाइना में। आ रही है बात समझ में, तो ये बिल्कुल सही है बेटा। फिर आप कहोगे हॉट स्पॉट, तो हॉट स्पॉट आपके ऐसे रीजन होते हैं जहां स्पीसीज रिचनेस आपके बेटा क्या रहती है, हाई रहती है, तो ये भी ठीक है। एलियन स्पीसीज क्लेरिस गैरीपाइनस इन इंडिया बिल्कुल सही है। फिर आप कहोगे लंग्स ऑफ प्लैनेट, ये आपके कौन है, अमेज़न रेन फॉरेस्ट, ठीक है, कौन है, अमेज़न रेन फॉरेस्ट। तो ये बेटा आपके सीधा सीधा आपके क्या हो गया है, रॉन्ग। तो यहाँ रॉन्ग जो आपके होगा वो आपके हो जाएगा फोर्थ। तो आंसर यहाँ जाएगा बेटा आपके क्या, फोर्थ। देखो आप सीधे देखो, NEET से रिलेटेड बिल्कुल NEET का लेवल और एनसीईआरटी बेस्ड, आ रही है बात समझ में। इससे आपका एक बार कॉन्फिडेंस बेटा बूस्टअप हो गया ना, आपको ये लग गया ना कि हाँ NEET 2021 मेरा है, तो बस फिर आपका ही है और आप इसको पक्का फोड़ के आओगे। आ रही है बात समझ में? बस कॉन्फिडेंस अब लूज मत होने दो बेटा। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो ये कह रहा है आपके क्या, prophase first of meiotic division is typically longer and more complex, it is subdivided into five phases on the basis of, सीधी एनसीईआरटी की लाइन उठाई गई है कि मियोसिस जो है मियोसिस जो है इसकी आपकी कौन? प्रोफेज फर्स्ट। कौन? प्रोफेज फर्स्ट। किसके बेसिस पे? जो आपके बिहेवियर ऑफ क्रोमोसोम है इसके बेसिस पे ये एल, जेड, पी, डी और डी, डी और डी, लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पैकाइटीन, डिप्लोटीन और डाइकाइनेसिस। ठीक है, कहीं आपके बेटा क्या है, थिन थ्रेड शेप है, यानी कि क्रोमेटिन आपके क्रोमोसोम में क्या हो रहा है, कन्वर्ट हो रहा है। कहीं होमोलोगस क्रोमोसोम की क्या की जा रही है, पेयरिंग की जा रही है। कहीं आपके क्या हो रहा है, क्रॉसिंग ओवर हो रहा है। कहीं कियाजमिटा आपके अपीयर हो रहा है, कहीं कियाजमिटा आपके क्या हो रहा है, डिसअपियर हो रहा है। तो आप देखो ना, क्रोमोसोम आपके अलग-अलग सब फेजेज में अलग-अलग आपके क्या कर रहा है, बिहेवियर कर रहा है। इसीलिए प्रोफेज को अपन, प्रोफेज फर्स्ट जो है मियोसिस की, इसको फाइव सब फेजेज में अपन क्या कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं on the basis of behaviour of chromosome. तो यहां बेटा आपके क्या जाएगा answer, behaviour of chromosome. Next अगर अपन बात करें तो फिर आप कहोगे find out the incorrect match. ठीक है, ये मॉर्फोलॉजी का आपका क्या है क्वेश्चन है, इसमें से आपको इनकरेक्ट मैच को आपको फाइंड आउट करना है। स्टेराइल स्टेमन, बिल्कुल साहब क्या कहते हैं इसको, स्टेमिनॉइड। ठीक है, इसको अपन क्या कहते हैं, स्टेमिनॉइड। इसके अलावा stamen attach to petals, epipetalous. ठीक है, एपीपेटलस कंडीशन पता है आपको, सोलेनेसी आपके फैमिली में मिलती है। स्टेमन्स अटैच टू पेरियंथ, तो इसको अपन कहते हैं बेटा एपीफिलस कंडीशन। क्या बोलते हैं, एपीफिलस कंडीशन। किसमें मिलती है आपके, लिलियसी में। लेकिन यहां क्या दे रखा है आपके, एपीसेपलस, तो ये आपके क्या हो गया बेटा, रॉन्ग। फ्री स्टेमस जो होते हैं, स्टेमन्स जो हैं, इसको अपन क्या कहते हैं, पॉलीएंड्रस कंडीशन, बिल्कुल सही है। तो यहां आपके फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ सही है, तो रॉन्ग आपके क्या है, थर्ड। तो आंसर आपके चला जाएगा क्या, थर्ड। क्यों है रॉन्ग, क्योंकि इसको कौन सी कंडीशन बोलते हैं अपन, एपीफिलस। ओके बेटा, नेक्स्ट अपन चलते हैं, फिर आप क्या कहोगे, देखो the combination of auxin and cytokinin which is a likely to induce shoot differentiation in tobacco callus. देखो आप क्या कहते हो, टोबैको का जो आपकी क्या होता है, कैलस। सबसे पहली बात है कैलस आपके क्या है बेटा, अनडिफरेंशिएट जो आपके क्या क्या है, सेल जो है उनका आपके क्या है, ग्रुप है। अनडिफरेंशिएट सेल का आपके क्या होता है, ग्रुप होता है। अब अगर अनडिफरेंशिएट सेल का आपको ग्रुप है, अगर इसमें आपको रूट को इंड्यूस करना है तब तो आपको चाहिएगा क्या, ऑक्सिन, ठीक है, और सूट को करना है तो आपको चाहिएगा क्या, साइटोकाइनिन, ठीक है। अब ये क्या पूछ रहा है, लाइकली इंड्यूस, इंड्यूस आपके सूट, तो आपको क्या है, शूट जो है उसके फॉर्मेशन को आपको क्या करना है, इंड्यूस करना है। तो बेसिकली यहाँ आपके हाई कंसंट्रेशन में आपके होना चाहिए कौन, साइटोकाइनिन। ऑक्सीजन भी आपके प्रेजेंट होगा जो आपके रूट की ग्रोथ करवाएगा, लेकिन कंपैरेटिवली आपको सूट ज्यादा चाहिए, तो हाई कंसंट्रेशन आपकी होनी चाहिए किसकी, साइटोकाइनिन की। तो देखो Only auxin no cytokinin wrong हो गया। Equal concentration of gibberellin, gibberellin का यहाँ आपके क्या है, कोई भी रिलेशन आपके नहीं है। High concentration of cytokinin and low concentration of auxin. फिर आपके कह रहा है लोअर कंसंट्रेशन ऑफ साइटोकाइनिन, तो ये भी आपके नहीं होगा। तो आप क्या कह रहे हो, अनडिफरेंशिएट सेल जो है उसका ग्रुप आपके कौन है, कैलस। अगर आपको इसमें इंड्यूस करवाना है किसको, शूट को, तो आप डालोगे क्या, हाई कंसंट्रेशन ऑफ साइटोकाइनिन। अगर आपको रूट को ज्यादा इंड्यूस करवाना है तो हाई कंसंट्रेशन ऑफ ऑक्सिन। बहुत अच्छा क्वेश्चन बेटा, एएफएमसी में पूछा जा चुका है। फिर आपका हो गया क्या, a professor kept some moist seed in an airtight jar and started lecturing. At the end of the experiment, an explosion occurred in a jar. What did the professor want to explain? देखो, एक प्रोफेसर ने आपके सीड लिए, उनमें आपके क्या रख दिया, पानी भर दिया। पानी भरने के बाद में एयर टाइट था और इनके लेक्चर के एंड में आपके क्या है, जार जो है वो आपके क्या हो गया है, एक्सप्लोज हो गया है। ठीक है, देखो ये दिया हुआ है end of the experiment, explosion है आपकी किसमें, जार में। तो ये किसके कारण होता है बताओ, सीड में जो जर्मिनेशन का जो भी आपके क्या है रीजन जो दे रखा है एनसीईआरटी क्या कहती है, ये किसके कारण होता है, इम्बिबिशन के कारण। जैसा आप कहते थे पुराने जमाने में आपके क्या है, चट्टानों को तोड़ने में, ब्रेक डाउन करने में रॉक्स को आप क्या डाल देते थे, बीच में आप क्या है जो लकड़ियां हैं वुड्स डाल देते थे और उस पर पानी डाला जाता था, जिसके कारण वो आपके क्या है इम्बिबिशन के कारण वो आपके क्या होती थी, फूलती थी और चट्टान जो है वो आपके क्या हो जाती थी, ब्रेक डाउन। तो यहां आपसे पूछना चाह रहा है कि इनमें जो ग्रोथ हुई है वो आपके किसके कारण हुई है, इम्बिबिशन के कारण। तो यहां आंसर आपके चला जाएगा क्या, इम्बिबिशन। ओके बेटा, नेक्स्ट जो है सीधी एनसीईआरटी की लाइन बेटा, एम्ब्रायोलॉजी का question. In some cereals like rice and wheat, pollen grains lose viability within क्या जाएगा बेटा यहाँ 30 मिनट। ठीक है, but in member of Poaceae, Leguminosae and Solanaceae pollen viability in mentioned for किससे, 30 मिनट्स टू सम मंथ्स। ठीक है, यहां आपके क्या जाएगा 30 मिनट्स और यहां आपके आएगा बेटा सम मंथ्स। ठीक है, कुछ अनाजों जैसे कि चावल और गेहूं में परागकण अपनी जीवन क्षमता कितने में 30 मिनट में ही खो देते हैं, लेकिन रोजेसी, लेग्यूमिनेसी और सोलेनेसी के परागकण अपनी जीवन क्षमता कब तक, कुछ महीने तक आपके बनाए रखते हैं। तो राइट आंसर आपके हो जाएगा बेटा फोर्थ। ठीक है, नेक्स्ट अपन बात करें तो आप क्या कहोगे, देखो फिर आपके क्या है, अच्छा क्वेश्चन है, बायोटेक का क्वेश्चन है। The technique in which tungsten और gold particles coated with foreign DNA and shot into the target method is known as. वह तकनीक जिसमें टंगस्टन अथवा सोने के कणों के साथ विदेशज डीएनए को लेपित कर लक्ष्य कोशिकाओं पे आपके क्या किया जाता है, दांगा जाता है, इसको अपन कहते हैं बेटा जीन गन मेथड या इसको अपन कहते हैं बायोलिस्टिक मेथड। तो इसको आप क्या कहोगे, बायोलिस्टिक मेथड, या इसी को ही अपन कहते हैं क्या, जीन गन मेथड। आ गई बेटा समझ में? सीधी की सीधी एनसीईआरटी की आपके क्या है, डेफिनेशन उठाई गई है। तो यहाँ क्या आ जाएगा, जीन गन मेथड। फिर मैं बेटा कह रहा हूं डीमोटिवेटेड ना हो, आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी है और NEET का जो लेवल है बिल्कुल इसी लेवल का आपके क्या रहना है, पेपर रहना है। आ रही है बात समझ में? तो बढ़िया अच्छे से आप पढ़ें, एनसीईआरटी को बार बार रिवाइज करें, NEET 2021 आपका है। ओके बेटा, नेक्स्ट अपन लेते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है vacuole in a plant cell. Plant cell में एक आय की वैक्यूल की बेटा आपसे क्या कर रहा है, बात कर रहा है। चलो वैक्यूल की अपन बात कर लेते हैं। फिर आप कहोगे क्या, पादप कोशिका में रिक्तिका लैक्स मेम्ब्रेन यानी कि झिल्ली विहीन होती है। यही आपके क्या हो गया बेटा, गलत हो गया। क्यों? क्योंकि यहां आपके क्या है, मेम्ब्रेन आपके क्या होती है, प्रेजेंट होती है, जिसको अपन कहते हैं क्या, टोनोप्लास्ट। इधर आपके क्या होते हैं अंदर सेल सैप, ठीक है, ये भी आपको पता है सेल सैप की कंसंट्रेशन जो है वो साइटोप्लाज्म के आपके काय में कंपेयर में आपके क्या रहती है बेटा, हाई रहती है, ठीक है। फिर आप कहोगे is membrane bound and contains storage proteins and lipids, ये भी आपके क्या है, रॉन्ग है। एक्सक्रीटरी मटेरियल को आपके क्या करती है, ये स्टोर करती है। फिर आप कहोगे is membrane bound, बिल्कुल सही है, कंटेन्स वाटर एंड एक्सक्रीटरी सबस्टांस, तो ये आपके क्या है, मेम्ब्रेन बाउंडेड होती है, यानी कि इसमें आपके क्या पाया जाता है बेटा, टोनोप्लास्ट आपके सराउंडिंग आपके क्या होती है, मेम्ब्रेन होती है। और सेल सैप जो है इसमें आपके क्या पाए जाएंगे, वाटर और कुछ एक्सक्रीटरी सबस्टांस यहाँ आपके क्या रहते हैं बेटा, प्रेजेंट रहते हैं। ओके, नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर आप क्या कहोगे, तो यहां आपके आंसर कौन सा हो जाएगा, ये तो देख लिया ना बेटा, थर्ड। फिर आप कहोगे क्या, नेक्स्ट अपन बात करें तो आप कहोगे sacred groves are specially used in, पवित्र उपवन विशेषतया किस संदर्भ में आपके क्या होते हैं, उपयोगी होते हैं। तो ये आपकी एनसीईआरटी कहती है कि पवित्र उपवन जो हैं अपनी धार्मिक मान्यताएं जो हैं उनके अनुसार होते हैं, इसीलिए उनको अपन क्या करते हैं, कंजर्व करते हैं, ठीक है। और इसीलिए ये आपके क्या है, कुछ आपके दुर्लभ तथा संकटापन्न प्रजातियां जो हैं वो यहाँ आपके क्या हैं, संरक्षित हैं। तो एक conserving rare and threatened species, तो ये आपके क्या हो जाएगा, राइट आंसर आपके हो जाएगा, ठीक है। Year year round flow in water of rivers, इससे आपके कोई लेना देना है नहीं। जनरेटिंग एनवायरमेंटल अवेयरनेस, इससे आपके कोई नहीं है। प्रिवेंटिंग सॉइल इरोजन, लेकिन आप किसकी बात कर रहे हो, ग्रुप्स की बात कर रहे हो भाई, आपके क्या है, प्लेन्स की बात थोड़ी कर रहे हो, तो ये भी आंसर आपके नहीं होगा। तो मोस्ट रेलेवेंट आंसर जो है वो आपके कौन है बेटा, सेकंड।
देखो फिर अपन चलते हैं किस पे, इकोलॉजी का second question, a scrubber are used for, यानी कि एक मार्जर जो है वो मार्जक जो है उसका उपयोग किसके लिए किया जाता है। ऐसा कुछ आपके क्या है बेटा डायग्राम बना रखा है एनसीईआरटी ने, ध्यान है आपको, ऐसा कुछ आपके क्या है डायग्राम है, ध्यान आया, ऐसा आपके डायग्राम बना रखा है। यहाँ आपके ऊपर क्या है, चूने की आपके क्या छोड़ी जाती हैं, फुहारें छोड़ी जाती हैं, ठीक है, और ये आपके क्या है एब्जॉर्ब करती है काय को, SO2 को। तो आपके स्क्रबर जो है वो आपके सीधी एनसीईआरटी की लाइन है, रिमूव करता है आपके SO2 like gases को। जैसे आपके कैटालाइटिक कन्वर्टर है वो आपके क्या है, पार्टिकुलेट जो है, यानी कि आपके क्या है पार्टिकल्स जो है उनको आपके क्या करता है, सेपरेट करता है। इसके अलावा अगर अपन बात करें काय की, जो भी आपके ऑटोमोबाइल्स हैं, व्हीकल्स हैं, उनमें आपके कैटालाइटिक कन्वर्टर जो है वो पॉल्यूशन लेवल को आपके रिड्यूस करने का बेटा क्या करता है, काम करता है। तो हर चीज अपने थोड़ा सा क्या होनी चाहिए बेटा, माइंड में होनी चाहिए। नेक्स्ट आपके दिया हुआ है देखो, select mismatch pair given below. भाई आपके क्या है इन आपके select mismatch pair given below. फिर आपके क्या है, सबसे पहले दिया हुआ है क्या, museums have collections of skeletons of animals too, ठीक है। इसमें आपके क्या कह रहा है, संग्रहालय, इसमें जंतुओं के कंकाल भी आपके क्या रहते हैं, संग्रहित रहते हैं, बिल्कुल सही है। जूलॉजिकल पार्क्स, इसमें आपके animal are kept in protected environments under human care, तो यहाँ आपके मानव देखरेख में जंतु संरक्षित वातावरण में रखा जाता है, बिल्कुल सही है। Herbarium, these seeds are arranged according to universal accepted system classification, natural classification system Bentham और हुकर का है, उसके उसके अकॉर्डिंग अपन को क्या है रखते हैं, तो ये भी सही है। लखनऊ इंडियन बॉटनिकल गार्डन, नहीं, इंडियन बॉटनिकल गार्डन आपके कहाँ है, हावड़ा में। नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट आपके कहाँ है, लखनऊ में, ठीक है। इसके अलावा आपके क्या है, रॉयल बॉटनिकल गार्डन क्यू कहाँ है, इंग्लैंड में। तो यहाँ लखनऊ में आपके कौन है, नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट, ठीक है। यहाँ आपके क्या होना चाहिए, हावड़ा, तो ये आपके क्या हो गया, रॉन्ग, तो यहाँ रॉन्ग जो है वो आपके क्या है, फोर्थ। नेक्स्ट अगर अपन देखें तो फिर आपके कह रहा है क्या, select incorrect statement for binomial nomenclature, द्विनामकरण पद्धति के लिए गलत कथन का आपके क्या कीजिए, चुनाव कीजिए। Biological names are generally in Latin and written in italics, बिल्कुल सही है बेटा। The first word denoting the genus started with capital letter, बिल्कुल सही है। Both the words genus and species in a biological name when hand written are separately आपके क्या होंगे, अंडरलाइन होंगे, बिल्कुल सही है। Both word are separately underline to indicate italic नहीं, कौन सी बेटा, लैटिन आपके किसको दर्शाते हैं, ओरिजिन को, ठीक है। तो ये आपके क्या हो जाएगा, रॉन्ग।
नेक्स्ट जो है वो आपके दिया हुआ है क्या, a an algae is often seen growing on the shell of a turtle. देखो एक आपके क्या है, जैसे आपके क्या है एल्गी जो होती है वो आपके ग्रो करती रहती है। आपने देखा होगा वाटर में भी आपके क्या है पुराना पानी बना भरा रहता है तो वहां क्या करती है, ग्रो करती है। तो आपको पता है एल्गी आपके कभी भी आपके क्या है, एक अपन कोई भी आपके क्या है मोस्टली एल्गी जो है वो कोई भी आपके पैरासे, पैरासाइट का काम नहीं करती। एक केवल क्या है बहुत ज्यादा एक्सेप्शनली आपके कौन है, सिफेल्यूरोस। उसके अलावा मोस्टली एल्गी जो है वो आपके क्या है, ऑटोट्रॉपिक है। और ये बात समझ में? तो यहां आपके काय पे भाई आपके एल्गी जो है उसको तो आपके क्या मिल गया है, शेल्टर, ठीक है, शेल्टर मिल गया इसको, ठीक है, तो इसको तो आपके क्या हो गया है, फायदा, ठीक है। इसके अलावा शेल ऑफ टर्टल, टर्टल को आपके ना तो फायदा है और ना ही आपके क्या है, नुकसान है। तो यहां आपके हो गया प्लस और जीरो टाइप का रिलेशनशिप, और प्लस और जीरो टाइप का रिलेशनशिप जो है उसको अपन क्या कहते हैं बेटा, कॉमेंसलिज्म। क्या बोलते हैं बेटा, कॉमेंसलिज्म। अब इसमें और कोई आपके चांसेज है ही नहीं, कंपटीशन इसमें हो ही नहीं रहा है, पैरासिटिज्म उसको हम आपके कर ही नहीं रही है, और प्रीडेशन, प्रीडेशन तो आपके बिल्कुल भी आपके नहीं हो सकता। तो आंसर आपके जाएगा क्या, कॉमेंसलिज्म, यानी कि सहभोजिता। नेक्स्ट अपन बात करें तो फिर आप कहोगे क्या, H N R N A undergoes additional processing called capping and tailing. In capping an unusual nucleotide, भाई आप क्या कहते हो, कैपिंग जो होती है वो आपके किस पे होती है, फाइव डैश प्राइम पे, ठीक है। तो यहां आपकी काय की होती है, दे रखी है ये आपको जी पी पी, यानी कि गुआनोसिन ट्राइफॉस्फेट, और यहां जो एम लिख रखा है वो आपके क्या है, मिथाइल, तो आपके क्या आ जाएगा, मिथाइल गुआनोसिन ट्राइफॉस्फेट। क्या, मिथाइल गुआनोसिन ट्राइफॉस्फेट। ओके बेटा, नेक्स्ट अपन चलें, found find out the right formula of arachidonic acid. ये एनसीईआरटी कहती है, इसमें आपके क्या है, जो आपके कार्ब विद कार्बोक्सिलिक ग्रुप, क्या कहोगे इसमें आपके with carboxylic group, with carboxylic group कितने आपके कार्बन हैं, ट्वेंटी कार्बन है। कितने कार्बन है बेटा, ट्वेंटी। तो यहां आपके कौन सा चला जाएगा, एटीन ये रे, एक कार्बन ये रहा, एक कार्बन ये रहा, तो आपके राइट आंसर हो जाएगा आपके थर्ड, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो आपको दे रखा है क्या, the youngest layer of secondary xylem lies. देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, आपके क्या है, वेस्कुलर कैम्बियम है। आप कहते हो वेस्कुलर कैम्बियम जो है सेकेंडरी ग्रोथ के ड्यूरेशन में वेस्कुलर कैम्बियम की एक्टिविटी जो है वो इनर साइड आपके क्या रहती है, हाई रहती है, तो इधर क्या बनता है, जाइलम, और इधर आपके क्या बनता है, फ्लोएम।
ठीक है। अब ये जाइलम जो बन रहा है वो आपके क्या बनता है, मोर बनता है, और फ्लोएम जो है वो आपके लेस बनेगा। अब देखो यहां आप कहोगे क्या, सबसे न्यू जो लेयर है वो आपके रहेगी कहां, यहां बिल्कुल पास में। क्यों, एक्टिविटी अभी चल रही है ना बेटा भाई, आपके क्या है जो न्यूली फॉर्म होगा वो तो आपके होगा पास में, और जैसे जैसे बनता जाएगा ये इसको पिथ की तरफ क्या करता जाएगा बेटा, धकेलता जाएगा। तो आ रही है बात समझ में, यानी कि एस एक्स फाइव यहां आपकी क्या बात करोगे, S X five, S X four, S X six, तो आप क्या कहोगे एस एक्स फाइव यहां होगा, इससे पहले बना था एस एक्स फोर वो यहां होगा, इससे पहले बना था आपके क्या एस एक्स थ्री, वो आपके क्या होगा और भी आपके पिथ के क्या होगा पास में होगा। और डिटेल से अगर आप बात करना चाहो तो देखो मैं आपको समझा देता हूं। सबसे न्यूली फॉर्म जो है वो आपके होगा यहां। अब जैसे जैसे आप नीचे जाओगे पुराना होता जाएगा, यहां आपके क्या होगा एस एक्स फोर, यहां आपके क्या रहेगा एस एक्स थ्री, यहां आपके क्या रहेगा और पुराना एस एक्स टू, और यहां आप जाओगे तो आपके क्या रहेगा एस एक्स वन। तो सबसे यंगेस्ट जो लेयर है वो आपके जस्ट पास में रहेगी आपके किसके, वेस्कुलर कैम्बियम के। तो आप क्या कहोगे, जस्ट बाई आउटसाइड तो आपकी कौन होगी, यंगेस्ट लेयर होगी फ्लोएम के, तो just inside the vascular cambium, संवहन ईधा के आपके कहा अंदर, ठीक है। नेक्स्ट आप कहोगे क्या, विल्टिंग अकर्स। अब विल्टिंग की बेटा आपको डेफिनेशन पता होनी चाहिए। विल्टिंग आपकी होती क्या है, जब आपके ट्रांसपीरेशन की रेट जो है वो आपके क्या हो, हाई हो, किससे, वाटर एब्जॉर्प्शन से, जिससे आपके क्या है वाटर की डेफिशिएंसी से आपके पत्तियां क्या हो जाती हैं, मुरझा जाती हैं, उसको अपन कहते हैं क्या, विल्टिंग। तो आपके कह रहा है यही विल्टिंग यानी कि मुरझान कब होता है, जब आप क्या कहोगे रेट ऑफ ट्रांसपीरेशन जो है, रेट ऑफ ट्रांसपीरेशन जो है वो आपके क्या होती है, हाई होती है, किससे, rate of water absorption, rate of water absorption, किससे, रेट ऑफ वाटर एब्जॉर्प्शन से। नेक्स्ट आप कहोगे क्या, a picture of dividing pigeon cells taking through microscope show the cells contain 80 chromosome, each contain 2 chromatids. देखो आप चीज को पकड़े, आप क्या कह रहे हैं, आपके कितने क्रोमोसोम है उससे लेना देना नहीं है, आपके क्या है यहाँ 2 क्रोमेटिड्स हैं, ठीक है। इस टाइप का क्रोमोसोम जो है वो बेटा आपको केवल और केवल कब दिखाई देता है, मेटाफेज में। इसीलिए तो आप कहते हो मेटाफेजिक क्रोमोसोम जो है वो आपके क्या होता है, स्मॉल होता है, और आपके क्या होता है, लार्ज होता है। इसीलिए Best फेज जो है काय की मॉर्फोलॉजी की स्टडी के लिए, अगर क्रोमोसोम की मॉर्फोलॉजी की स्टडी या क्रोमोसोम का साइज आपको देखना है तो Best फेज जो होती है वो बेटा आपके कौन सी होती है, मेटाफेज। और केवल मेटाफेज में ही आपके क्या हैं, दो क्रोमेटिड्स हैं। तो ये कह रहा है कि ये सेल जो है वो आपके किस फेज में है, तो यही पूछना चाह रहा है। A picture of dividing pigeon cell taken through a Microscope shows that cell contains 80 chromosome, इससे कोई लेना देना नहीं है। Each consisting two chromatids, the picture must have taken during, ठीक है, तो कब ली गई आपकी पिक्चर? मेटाफेज ऑफ माइटोसिस, ठीक है, माइटोसिस की मेटाफेज से। एनाफेज आपकी हो नहीं सकता, क्यों? उसमें क्रोमोसोम ऐसा हो जाता है। प्रोफेज सेकंड, उससे भी आपके क्या है, कोई भी आपके मतलब नहीं है मियोसिस की से। Metaphase of mitosis, telophase second of आपके मियोसिस, तो ये भी आपके नहीं हो सकती, क्यों? टीलोफेज में ये आपके ऐसी हो जाती है। क्यों? Best फेज अगर आपको देखनी है, Best क्रोमेटिड्स जो हैं, यानी कि आपके क्या हैं, टू क्रोमेटिड्स इन ए क्रोमोसोम, इसके लिए Best जो फेज होती है वो आपके कौन है? मेटाफेज। हालांकि अपन ये कहते हैं कि प्रोफेज के एंड तक आपके फुल्ली कंडेंस्ड हो जाता है, लेकिन आपको देती है एनसीईआरटी कि अगर आपको क्लियरली टू क्रोमेटिड्स देखने हैं या क्रोमोसोम की मॉर्फोलॉजी की स्टडी करनी है तो Best फेज है आपके कौन? मेटाफेज। आ रही है बात समझ में? तो मोस्ट रेलेवेंट आंसर जो है वो बेटा आपके कौन है? मेटाफेज। ठीक है, नेक्स्ट अपन जाएं तो आपके है क्या? The serial changes in previously sterile or total barren area there no vegetations are present in past collectively called. भाई जहां बिल्कुल पास्ट में आपके कोई भी वेजिटेशन था ही नहीं, टोटली आपके क्या है, बैरन एरिया है, तो वहां जो आपके ससेशन होगा वो बेटा कौन सा होगा? प्राइमरी ससेशन। ठीक है, कौन होगा? Primary succession. और आपको पता ही है प्राइमरी ससेशन जो है उसमें सबसे पहले जो जीरो सिरे है उसमें सबसे पहले कौन आते हैं? लाइकेन्स, जो आपके चट्टानों को क्या करते हैं, अपघटित करते हैं, विदरिंग प्रोसेस में आपके हेल्प करते हैं, किसकी में? रॉक्स की में। तो यहां आपके आ जाएगा क्या? प्राइमरी ससेशन, प्राथमिक अनुक्रमण। ठीक है बेटा, नेक्स्ट जो है वो आपके मॉर्फोलॉजी का क्वेश्चन, पैराइटल। पैराइटल जो भी आपके क्या है, पैराइटल एंड मार्जिनल प्लेसेंटेशन। तो पैराइटल तो आपके मिलता है बेटा किसमें, बताओ? पैराइटल जो मिलेगा आपको किसमें मिलता है? एक तो मस्टर्ड में, ठीक है, एक आपके किसमें मिलता है? आर्जीमोन में। ठीक है, किसमें मिलेगा? आर्जीमोन और मस्टर्ड। इसके अलावा पी जो है उसमें आपके होता है कौन सा? मार्जिनल। कौन सा होता है? मार्जिनल। ठीक है, तो आपके क्या है आर्जीमोन और मस्टर्ड, तो ये आपके सिक्वेंशियली पूछ रहा है, तो इसमें तो आपके कौन सा है? पैराइटल है। मस्टर्ड आपके क्या है? मस्टर्ड जो है इसमें तो आपके कौन सा है? पैराइटल है। इसके अलावा लेमन जो है उसमें आपके कौन सा होगा बताओ? एक्जाइल। ठीक है, डायंथस और प्रीमरोज आपके हो ही नहीं सकता, इसमें आपके कौन सा होता है? फ्री सेंट्रल। ठीक है, तो आपके कौन सा आ जाएगा? आर्जीमोन एंड पी। तो करेक्ट आंसर जो है वो आपके है क्या? आर्जीमोन और मटर। ठीक है बेटा, नेक्स्ट जो है वो है Tyler did his experiments on root tip cells of Vicia faba. He proved दैट, भाई आपने क्या है, टाइलर जो है इन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट किस पे दिए थे, वीसिया फाबा पे। इन्होंने आपके क्या है, सेमी कंजर्वेटिव नेचर, किसका, सेमी कंजर्वेटिव नेचर बताया था, किसका, डीएनए का। इससे मोस्टली आपके रिलेटेड जो थे वो तो आपके कौन थे, मेसेल्सन और स्टेहॉल, जिन्होंने आपके एक्सपेरिमेंट किए थे किस पे, इकोलाई पे। लेकिन इन्होंने भी प्लांट में जो है वो आपके semi conservative nature of DNA को आपके क्या किया था, शो किया था। उसमें बताते हो ना कि डीएनए जो है उसका रेप्लिकेशन जो है वो आपके क्या होता है, सेमी कंजर्वेटिव होता है, यानी कि आपके क्या है, एक स्ट्रैंड जो है वो तो आपके पेरेंटल होता है और एक स्ट्रैंड जो है वो न्यूली आपके बेटा क्या होता है, फॉर्म होता है। नेक्स्ट अपन बात करें तो फिर आप क्या कहोगे, which of the following is not concerned by rubisco, निम्नलिखित में से कौन सा रुबिस्को से संबंधित नहीं है। It have both oxygenase and carboxylase activity, बिल्कुल सही है, इसमें कार्बोक्सिलेज एक्टिविटी भी होती है और आपके क्या है, ऑक्सीजनेज एक्टिविटी भी होती है। Occurs in abundant amount in nature, बिल्कुल सही है, नेचर में आपके क्या है, एबुडेंट आपके किसमें फॉर्म में पाया जाता है। Mg plus two इसका आपके क्या है बेटा, एक्टिवेटर है, ये भी सही है। It is related to light reaction of photosynthesis, नहीं, ये आपके लाइट रिएक्शन से रिलेटेड नहीं होता, किससे होता है बेटा, डार्क रिएक्शन जो है उससे आपके क्या होता है, ये रिलेटेड होता है। ठीक है, फिर अपन बात करें किसकी, नेक्स्ट जो है वो आपके क्या है, connecting link between the respiration, यानी कि आपके क्या है, TCA cycle and protein synthesis. ठीक है, यानी कि टीसीए साइकिल और आपके प्रोटीन सिंथेसिस जो है उससे रिलेटेड आपके कौन है, तो आप क्या कहते हो यहां, alpha keto glutaric acid, alpha keto glutaric acid plus इसमें आप और क्या मिला दो, ऑक्जेलो एसिटिक एसिड मिला दो, तो ये बहुत सारे अमीनो एसिड्स जो हैं उनका आपके क्या करते हैं बेटा, फॉर्मेशन करते हैं। तो यहां आपके जो आ जाएगा वो आपके मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर आपके क्या है, अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड। ओके बेटा, नेक्स्ट जो है वो आपको दिया गया है which is not the characteristic of genetic material, निम्नलिखित में से कौन सा अनुवांशिक पदार्थ का लक्षण नहीं है। फिर आपके कह रहा है it should be able generate its replica, यानी कि इसे स्वयं की प्रतिकृति बनाने की आपके क्या होनी चाहिए, क्षमता होनी चाहिए, बिल्कुल सही है बेटा। It should chemically and structurally be stable, यह रासायनिक तथा संरचनात्मक रूप से क्या होना चाहिए, स्थायी होना चाहिए, ये भी बिल्कुल सही है। फिर है it should provide the scope for slow changes, इसमें धीमी गति से परिवर्तन आपके होने चाहिए, बिल्कुल सही है, क्योंकि म्यूटेशंस जो हैं वो एवोल्यूशन में आपके क्या होते हैं, सहायक होते हैं। It should not be able to express itself the form of Mendelian characters, भाई आपके क्या है, it should not be able, नहीं, ये आपके क्या होना चाहिए, एबल होना चाहिए।
यानी कि आपके क्या है, इसे स्वयं मेंडल के लक्षणों के अनुरूप आपके अभिव्यक्त होना चाहिए। तो ये आपके रिलेटेड आपके कौन सा नहीं है, फोर्थ, तो यहाँ आपके रॉन्ग हो जाएगा फोर्थ, तो आंसर आपका चला जाएगा कौन सा बेटा, फोर्थ। फिर आप कहोगे क्या, select the wrong statement from following, दिए, दिए गए में से गलत कथन को आपके चुनिए, यानी कि इसमें से रॉन्ग कौन सा है वो आपको चुनना है। Mitochondria and chloroplast both contain DNA and ribosome, mitochondria तथा हरित लवक दोनों डीएनए तथा आपके राइबोसोम रखते हैं, बिल्कुल सही है, दोनों में आपके क्या होगा, ribosome. Both mitochondria and chloroplast contain outer and inner membrane, दोनों माइटोकॉन्ड्रिया तथा हरित लवक बाह्य तथा आंतरिक झिल्ली रखते हैं, बिल्कुल सही है। Chloroplast are generally much smaller than mitochondria, ये आपके बेटा क्या हो गया है, गलत हो गया है। Chloroplast are generally much smaller than mitochondria, हरित लवक सामान्यतया माइटोकॉन्ड्रिया से अधिक छोटे होते हैं, नहीं, क्लोरोप्लास्ट जो है वो आपके क्या होता है, बड़ा होता है, किससे, माइटोकॉन्ड्रिया से, ठीक है, तो ये आपके क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। Chloroplast and mitochondria and semi autonomous cell organelle, सही है, इनके पास खुद का क्या है, दोनों के पास डीएनए है और खुद के ही आपके क्या है, राइबोसोम है, तो ये अपनी काय के नीड के कुछ आपके काय का प्रोटीन्स का सिंथेसिस तो खुद कर लेते हैं, लेकिन मोस्टली प्रोटीन्स के लिए आपके डिपेंड रहते हैं किस पर, न्यूक्लियस पर, इसीलिए इनको अपन कहते हैं क्या, सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनेल। फिर जो है नेक्स्ट है आपके, which of the following elements required in meiotic mitotic spindle formation, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व सूत्री विभाजन तर्कु बनाने में आपके क्या होता है, आवश्यक होता है। सीधी एनसीईआरटी की लाइन है बेटा, कौन होता है, कैल्शियम, यानी कि सीए, कैल्शियम इसके लिए आपके क्या होता है बेटा, रिक्वायर्ड होता है। फिर देखो आपके क्या कह रहा है, which is similar feature in bryophytes, pteridophytes and gymnosperm, यानी कि ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा और आपके जिम्नोस्पर्म तीनों का समान लक्षण है। तो आपके क्या है, presence of motile male gametes, नहीं, जिम्नोस्पर्म में आपके क्या होते हैं, पॉलन ग्रेन होते हैं। कौन होते हैं, पॉलन ग्रेन, ये आपके क्या होते हैं, नॉन मोटाइल, तो ये आपके क्या है, रॉन्ग है। प्रेजेंस ऑफ सेंट्रियोल, ना, सेंट्रियोल आपके क्या है, एब्सेंट है, तो ये भी आपके क्या है, रॉन्ग है। Presence of albuminous cell in phloem, albuminous cell जो है वो फ्लोएम में आपके जो मिलेगी वो आपके किसमें, ब्रायोफाइट्स में आपके क्या रहेगी बेटा, एब्सेंट रहेगी। तो आप कहोगे प्रेजेंस ऑफ आर्किगोनियम, आर्किगोनियम जो है वो ब्रायोफाइट्स में भी है, टेरिडोफाइट्स में भी है और जिम्नोस्पर्म में भी आपके क्या है, प्रेजेंट है। तो आर्किगोनियम की उपस्थिति जो है वो तीनों का आपके क्या है, लक्षण है।
नेक्स्ट आप देखो जाओगे, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत शानदार बेटा क्वेश्चन है, एनसीईआरटी बेस्ड आपके क्या है क्वेश्चन है। देखो देखें अपन, देखो क्या कहोगे, in which category will you place in this plant. देखो एक प्लांट आपको दिया हुआ है, ये कह रहा है प्लांट 12 our continuously आपने क्या दिया है, डार्क दिया है, ठीक है, तो इसमें फ्लावरिंग हो गई। जैसे ही आपने क्या है 12 our interrupted आपने डार्क दिया, यानी कि आपने क्या है डार्क पीरियड को आपने क्या कर दिया, डिस्टर्ब कर दिया, तो यहां बेटा फ्लावरिंग आपके नहीं हुई। It means यहां इस प्लांट के लिए फ्लावरिंग अगर आपको करवानी है, अगर इसकी आपको क्या करवानी है, फ्लावरिंग करवानी है, ठीक है, क्या करवानी है, फ्लावरिंग, तो यहां इसके लिए आपके इंपॉर्टेंट है कौन, डार्क। डार्क पीरियड इसके लिए आपकी क्या है बेटा, इंपॉर्टेंट। और आपकी एनसीईआरटी में डायग्राम बना के साफ बता रखा है कि डार्क पीरियड फ्लावरिंग के लिए इंपॉर्टेंट आपके होता है किसमें, एसडीपी, यानी कि आपके शॉर्ट डे और प्लांट। किसमें होता है बेटा, शॉर्ट डे प्लांट में। आगे बात समझ में। नेक्स्ट जो है during photosynthesis light is not directly required. देखो आप क्या कहोगे बेटा, फोटोसिंथेसिस जो है इसमें आपके दो रिएक्शन होती हैं। कौन कौन सी रिएक्शन, एक तो आपकी होती है क्या, लाइट रिएक्शन, ठीक है, एक आपकी होती है क्या, डार्क रिएक्शन, ठीक है। लाइट रिएक्शन में आप क्या कहते हो, एटीपी, आपके एटीपी, इसके अलावा आपके क्या है, एनएडीपी जो है या एनएडीपीएच बनेगा, एनएडीपीएच बनेगा। इसके अलावा यहां आपके क्या है, फोटोलाइसिस ऑफ वाटर होता है, यानी कि H2O जो है उसका आपके क्या होता है, फोटोलाइसिस, ठीक है। तीन चीजें होती हैं। और डार्क रिएक्शन जो है उसमें आपके क्या है, ग्लूकोज का क्या करते हो बेटा आप, फॉर्मेशन करते हो। तो आप कहते हो क्या कि लाइट रिएक्शन जो है वो डायरेक्टली लाइट पे आपके क्या होती है, डिपेंडेंट होती है, लेकिन डायरेक्ट डार्क रिएक्शन जो है वो लाइट पे डिपेंड नहीं है। इसीलिए लाइट रिएक्शन को कहते हैं लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन और डार्क रिएक्शन को अपन कहते हैं लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन। हालांकि ये लाइट रिएक्शन के प्रोडक्ट्स पे आपके क्या होती है, डिपेंड होती है, लेकिन लाइट पे आपके क्या कराइए, डायरेक्टली आपके डिपेंड नहीं है। तो आप ये देखें कि यहाँ प्रोसेस जो डार्क रिएक्शन का कौन सा दे रखा है आपको, the formation of 3 PGA from CO2 and RuBP। ये आपके प्रोसेस किस, किसका है बेटा, डार्क रिएक्शन का। बाकी ये भी आपके किसमें होता है, लाइट रिएक्शन में, ये भी लाइट रिएक्शन में होता है, और ये भी आपके किसमें होता है, लाइट रिएक्शन में। तो आपके क्या है, प्रकाश संश्लेषण के समय प्रकाश आवश्यक रूप से आवश्यक किसमें नहीं होता, CO2 एवं RUB से 3 PGA के काय में, निर्माण में। तो यहाँ आंसर जो बेटा आपके हो जाएगा वो आपके कौन सा है, थर्ड।
नेक्स्ट अपन बात करें तो देखो नेक्स्ट आपको कह रहा है क्या, gymnosperm are known as xerophytic plants due to the presence of. अनावृत बीजी पौधों को मरुद्भिद पौधों के पौधों के रूप में जाना जाता है क्योंकि इनमें उपस्थिति होती है। भाई आपके क्या है, अनावृत बीजी यानी कि जिम्नोस्पर्म में आपके क्या है, कौन प्रेजेंट होता है जिसके कारण इसमें आपके क्या है, जीरोफाइट की फॉर्म में जाना जाता है, या इनकी मेन जीरोफाइटिक कैरेक्टर्स आपके कौन कौन से हैं। सिंपल एंड कंपाउंड लीफ नहीं साहब। फिर आप कहोगे thick cuticle and sunken stomata, बिल्कुल सही है, क्यूटिकल आपके थिक हो और सकन स्टोमेटा हो तो ये आपके किसको, वाटर लॉस जो है, जन जल हानि जो है उसको आपके क्या करेंगे, कम करेंगे, तो आपके सही हो गया क्या, second. Tracheids and companion cell कोई लेना देना नहीं है। इसके अलावा कॉरेलॉइड रूट और माइकोराइजा, तो इसका आपके क्या है, जीरोफाइटिक कैरेक्टर्स जो है उससे आपके कोई भी रिलेशन है नहीं है। तो आपके मोस्ट आपके करेक्ट आंसर जो है वो आपके कौन सा है बेटा, सेकंड। तो यहाँ आंसर जो जाएगा वो आपके जाएगा बेटा सेकंड। तो अब जो न्यू पैटर्न आया है बेटा, इस पे आपको 85 क्वेश्चंस आपके क्या हैं भाई, 85 तक यानी कि आपके 35 क्वेश्चंस जो हैं वो आपको नेसेसरी आपके करने ही करने हैं। इसमें आपके क्या है, राइट होगा तो आपको 4 मिलेंगे, रॉन्ग हो गया तो माइनस वन। लेकिन लास्ट वाले 15 क्वेश्चंस ऐसे होंगे जहां आपको चॉइस मिलेगी कि आपके क्या है, 15 क्वेश्चंस दिए होंगे, उनमें से आपको कितने करने हैं बेटा, 10। ठीक है, आपके क्या है, this section contains 15 multiple choice questions. Out of these 15 questions you can choose any 10 questions to attempt. You will be awarded 4 marks for correct answer and minus 1 marks for incorrect answer. आ रही है बात समझ में? फिर आप क्या कहोगे कि यहाँ आपके क्या है, 15 आपके क्या है क्वेश्चंस हैं, उनमें से आपको 10 क्वेश्चन करना है। ठीक है, देखो अपन चलते हैं, बिल्कुल आपके क्या है एनसीईआरटी बेस्ड सीधे सीधे आपके क्या है क्वेश्चंस हैं। पहला आपको दिया गया है क्या, मैच the column. अब इनमें से आपको कॉलम जो है उसको बेटा आपके क्या करना है, मैच करना है। देखो अच्छा क्वेश्चन है। पहले आप कहोगे क्या, पार्थेनोकार्पी। क्या होती है बेटा पार्थेनोकार्पी? अगर विदाउट फर्टिलाइजेशन आपके काय का फ्रूट का फॉर्मेशन हो जाए तो इसको अपन कहते हैं क्या, पार्थेनोकार्पी। तो यहाँ आपके क्या है, सीडलेस आपके क्या होता है, फ्रूट होता है। लाइक that आपके banana, seedless seedless fruits without fertilization. फिर आप क्या कहोगे, पॉलीएम्ब्रायोनी। इसका तो आपके कौन सा हो गया आपके थर्ड। पॉलीएम्ब्रायोनी में आप क्या कहोगे, एम्ब्रायो डेवलप आपके क्या है, more than one embryo in same seed, यानी कि एक ही सेम सीड में आपके क्या है, मोर देन वन आपके क्या है एम्ब्रायो। एपोमिक्सिस विदाउट फर्टिलाइजेशन अगर आपके सीड का क्या हो रहा है, फॉर्मेशन हो रहा है, तो इसको आप कहोगे क्या, एपोमिक्सिस। फिर है आपके सोमेटिक एम्ब्रायोजेनेसिस, एम्ब्रायो का डेवलपमेंट अगर आपके किससे, सोमेटिक सेल से हो रहा है तो इसको अपन कहते हैं क्या, सोमेटिक एम्ब्रायोजेनेसिस। ठीक है, तो यहाँ आपके आ जाएगा क्या, फोर्थ। देख लें आप, third second first fourth, third second first और फोर्थ, तो यहाँ आंसर आपके चला जाएगा सेकंड।
कौन सा आंसर होगा बेटा? सेकंड। फिर देखो आपके कह रहा है क्या, एक्रोपिटल अरेंजमेंट में स्टडीड इन फॉलोइंग, यानी कि आप अग्राभिसारी व्यवस्था निम्न में से किसमें अध्ययन की जा सकती है। तो आपको पता ही है जो आपके क्या है रेसिमोस, जो भी आपके क्या होते हैं फ्लावर होते हैं, इनमें आपके टिप पे फ्लावर नहीं होता, तो आपके सूट जो है वो आपके क्या करता है इनडिटर्मिनेट आपके क्या करता है ग्रोथ करता है, यानी कि यहाँ फ्लावर लगे रहते हैं एक्रोपिटल ऑर्डर में। और फिलोटैक्सी यानी कि आपके क्या है लीफ का अरेंजमेंट तो हमेशा ही किसमें होता है एक्रोपिटल ऑर्डर में। तो यहाँ सही आंसर जो चला जाएगा वो बेटा आपके कौन सा है सेकंड। ओके बेटा, तो यहाँ सही आंसर जो होगा वो आपके क्या है सेकंड। नेक्स्ट आपको दिया गया है identify P and Q from following given figure. निम्नलिखित दिए गए चित्रों में से P तथा Q की आपके क्या कीजिए पहचान कीजिए। देखो ये जो है वो आपके कौन है क्लोरेला, कौन है क्लोरेला, और ये आपके सीधा एनसीईआरटी का डायग्राम है बेटा, कौन है ये लैमिनेरिया, ठीक है, कौन है लैमिनेरिया, ठीक है। तो आप सीधा मैच कर दोगे क्लेमाइडोमोनास और आपके कौन है लैमिनेरिया, ठीक है। नेक्स्ट अपन चलें तो अच्छा क्वेश्चन है आपके क्या है मैच करवा रहा है। देखो डिफ्यूजन, डिफ्यूजन में बेटा आप क्या कहते हो कि कोई भी सबस्टांस जो है इसका अपनी हाई टू लो कंसंट्रेशन जो आपके क्या होता है मूवमेंट होता है उसको अपन कहते हैं क्या डिफ्यूजन। ऑस्मोसिस में आप क्या कहोगे कि ऑस्मोसिस में एक आपके क्या होती है एसपीएम होती है, और एसपीएम से आपके क्या है जो भी सॉल्वेंट है कौन ओनली आपके मूव होगा कौन सॉल्वेंट। सॉल्वेंट जो है वो आपके कहां जाएगा लो कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन टू कहां जाएगा हाई कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन, ठीक है। इसके बाद में इम्बिबिशन, इम्बिबिशन आपके क्या है जो सरफेस जो होता है उस पे आपके वाटर को क्या करना एब्जॉर्ब करना। इसके बाद में आप कहोगे प्लाज्मोलाइसिस, तो प्लाज्मोलाइसिस में आप क्या कहते हो श्रिंकेज हो जाता है बेटा किसका प्रोटोप्लाज्म का। आ रही है बात समझ में? तो चलो इनको मैच कर लेते हैं अपन। पहला है diffusion, free movements of ions and gases, तो यहां आपके क्या हो जाएगा फोर्थ। फिर है ऑस्मोसिस, ऑस्मोसिस के लिए आपको चाहिए क्या सेमी परमेबल मेम्ब्रेन। फिर आप कहोगे इम्बिबिशन, इम्बिबिशन के लिए हाइड्रोफिलिक क्या चाहिए सबस्टांस। फिर आप कहोगे क्या प्लाज्मोलाइसिस, तो प्लाज्मोलाइसिस आपके क्या है श्रिंकिंग ऑफ प्रोटोप्लाज्म। तो मैच कर लो, डिफ्यूजन के लिए एक आपके क्या है फोर्थ है, फिर आपके सेकंड जो है उसका ऑस्मोसिस के लिए थर्ड है, फिर आप कहोगे क्या इम्बिबिशन फर्स्ट है, फिर आप कहोगे क्या प्लाज्मोलाइसिस श्रिंकिंग ऑफ आपके क्या है प्रोटोप्लाज्म, तो इसका आपके क्या है सेकंड, फोर्थ, भाई आपके क्या है, fourth, third, first and second. तो ये आपको दिया हुआ है किसमें, फोर्थ में। ओके बेटा, देखो एकदम सिंपल, आपको ज्यादा दिमाग नहीं लगाना। अभी बेटा आपको अपना कॉन्फिडेंस जो है वो आपके क्या रखना है, बूस्टअप। आ रही है बात समझ में? बस आपको ये सोचना है मेरे को सब कुछ आता है, ठीक है, तब तो आप क्रैक कर जाओगे। और अब आपने रोना धोना रोया ना, मेरे को ये नहीं आता, मेरे को वो नहीं आता, मैं ये कर लूं, मैं वो कर लूं, तो बेटा दिक्कत हो जाएगी। तो इस टाइम आप अपने कॉन्फिडेंस को बूस्टअप करें। आ रही है बात समझ में? नेक्स्ट जो है अगर अपन बात करें तो आपके क्या है, एकदम देखो लैंग्वेज यहाँ बना दी गई है, एकदम मैं कह रहा हूं ना NEET में एग्जामिनर क्या सोचता है उस बेसिस पे अपन ने पेपर बनाया है, ठीक है। लैंग्वेज बना दी गई है, सीधा सीधा एनसीईआरटी का आपके डायग्राम है, उसको आपको पहचानना है। देखो the given figure is diagrammatic representation of synthesis of an RNA molecule. यहाँ आरएनए मॉलिक्यूल आपके क्या हो रहा है, सिंथेसाइज्ड हो रहा है। The RNA polymerase, the large circle moves towards the right side, यानी कि आरएनए पॉलीमरेज जो है वो राइट साइड आपके क्या कर रहा है, मूव कर रहा है, indicated by an arrow, arrow से इंडिकेट कर दिया। Identify the ends A B C D by three dash prime and five dash notation as per standard convention. Select the correct answer using the codes given in the diagram. ये सीधा आपके क्या का एनसीईआरटी का आपके क्या है क्वेश्चन है। देखो यहाँ आपके क्या होता है, फाइव डैश होता है। फाइव डैश पे आप क्या कहते हो, G triple P, guanosine triphosphate, और ये आपके क्या होता है, मिथाइलेटेड होता है। यहाँ ये जो एंड है वो आपके क्या है, फाइव, ये एंड है आपके थ्री। तो जैसे जैसे आप जाओगे तो देखो यहां से आप लोगे इसको, यहां से आप लोगे तो ये आपके क्या हो जाएगा थ्री, तो ये आपके क्या हो जाएगा फाइव डैश प्राइम। तो अब आपसे क्या क्या पूछ रहा है, ए, ए आपके क्या है थ्री डैश प्राइम है। फिर आपसे पूछ रहा है क्या बी, तो बी भी आपके क्या है थ्री डैश है। इसके बाद में आप क्या कहोगे भाई ए जो है वो आपके थ्री है। फिर आपसे पूछ रहा है बी, बी भी आपके क्या है थ्री है, सी आपके क्या है फाइव डैश है, और डी आपके क्या है फाइव डैश है। तो आंसर आपके हो जाएगा क्या फर्स्ट, ठीक है, आंसर आपके क्या जाएगा बेटा फर्स्ट। देखो आपको कंफ्यूजिंग कंडीशन में क्या इसने कंफ्यूज किया है, देखो वापस देख लो इसमें था क्या भाई, आप कह रहे हो क्या यहाँ आपके क्या है फाइव डैश प्राइम है, क्यों, क्योंकि यहाँ आपके कैपिंग होगी किसकी, गुआनोसिन ट्राइफॉस्फेट की, जो कैसा होता है मिथाइलेटेड। ये आपके क्या है फाइव है, तो फाइव पे आप जाओगे तो ये आपके क्या है वापस आपके क्या हो जाएगा थ्री डैश, ठीक है, ये आपके क्या है थ्री, तो ये आपके क्या है फाइव। इस पे मैच कर लो, ए आपके क्या है थ्री, बी आपके क्या है थ्री है, सी आपके क्या है फाइव, और आपके डी जो है वो आपके क्या है फाइव। तो यहां आप ऐसे क्या कर लें, आराम से क्या कर लें, मैच कर लें। तो आप सीधा सा देख रहे हो पेपर जो है बेटा सीधा क्या पूछा जा रहा है एनसीईआरटी बेस्ड। अपन को कंफ्यूज करने की कोशिश करेगा सिंपल पेपर में, लेकिन अपन को कंफ्यूज नहीं होना है। और आपको अपना कॉन्फिडेंस जो है वो बूस्टअप रखोगे तो पक्का आपको कोई भी नहीं रोक सकता एग्जाम क्रैक करने से। और जहां ही आपने कॉन्फिडेंस थोड़ा सा लूज किया, मैं ये कर लूं, मैं वो कर लूं, ये हो जाए, ऐसा हो जाए, तो फिर बेटा आपके क्या हो जाएगी, दिक्कत हो जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन बढ़ते हैं। सीधा सीधा एनसीईआरटी का आपके क्या है, डायग्राम है। कंसीडर द फॉलोइंग डायग्राम, निम्न चित्रों पर चित्रों पर आपके क्या कीजिए, विचार कीजिए। देखो यहां आपको पहचानना है, ए जो है वो आपके क्या है बेटा, प्रोड्यूसर। ए जो है वो बेटा आपके क्या है, प्रोड्यूसर है। ठीक है, फिर इनसे आपके क्या आएगा, लिटर फॉल। क्या आएगा, लिटर फॉल। ठीक है, लिटर फॉल आपके कौन लाएंगे, ये आपके क्या है, प्रोड्यूसर को कंज्यूमर ने मिल लिया या डेट्राइटस, या फिर आपके क्या है, लिटर फॉल से आपके क्या बन गया, डेट्राइटस। यहां बेटा आपके क्या होगा, डीकंपोजिशन। क्या होगा, डीकंपोजिशन। डीकंपोजिशन हो गया, और डीकंपोजिशन के बाद में ये आ जाएगा आपके क्या में, सॉइल सॉल्यूशन में। ठीक है, इसके अलावा आपके क्या है, सॉइल सॉल्यूशन में जो फास्फोरस आता है वो आपके किसके थ्रू भी आता है, विदरिंग प्रोसेस के थ्रू। ठीक है, विदरिंग प्रोसेस के थ्रू भी। अब इसमें से कुछ रन ऑफ हो जाता है, इसको वापस प्रोड्यूसर आपके क्या कर लेंगे, अपटेक कर लेंगे। अब इसको आप मिला लें, ए जो है वो आपके क्या है, प्रोड्यूसर है, बिल्कुल सही है। बी जो है वो आपके क्या है, डीकंपोजर है, बिल्कुल सही है। सी आपके क्या है, लिटर फॉल है, बिल्कुल सही है। और डी आपके क्या है, विदरिंग। तो यहां आपके हो जाएगा उत्पादक, यहां अपघटन, लिटर फॉल और आपके क्या आ जाएगा, विदरिंग प्रोसेस। ओके बेटा, तो यहां आंसर जो जाएगा वो आपके क्या जाएगा, थर्ड। परफेक्टली आपके काय का, सीधा का सीधा आपके काय का फास्फोरस साइकिल का एनसीईआरटी बेस्ड बेटा क्या है, क्वेश्चन है। और ये बात समझ में। नेक्स्ट अपन बढ़ते हैं किसकी ओर, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कौन सा, 192। हाँ बेटा, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है आपका, इसमें से आपको क्या है, जो भी स्टेटमेंट्स दिए गए हैं इन स्टेटमेंट्स को केयरफुली आपको क्या करना है बेटा, रीड आउट करना है। चलो स्टार्ट करते हैं। देखो पहले दिया हुआ है, a amount of living matter biomass present at every trophic level is called standing crop. एक विशिष्ट समय पर प्रत्येक पोषण स्तर पर जीवित पदार्थों की मात्रा आपके क्या कहलाती है, खड़ी फसल। बिल्कुल राइट स्टेटमेंट है बेटा कि आपके क्या है, जो भी आपके क्या है, कोई भी ट्रॉफिक लेवल जो है या किसी भी ट्रॉफिक लेवल पे आपके क्या है, जो भी आपके क्या है ऑर्गेनिक मटेरियल जो है या लिविंग ऑर्गेनिक मटेरियल है या लिविंग बायोमास जो है, उसको अपन क्या कह देते हैं, स्टैंडिंग क्रॉप या खड़ी फसल। In an aquatic ecosystem GFC is the major conduct for energy flow. जलीय परितंत्र में चारण खाद्य श्रृंखला ऊर्जा प्रवाह का महत्वपूर्ण आपके क्या है, साधन है। बिल्कुल सही कह रहा है ये। इसके अलावा आपके क्या दिया हुआ है, saprophytes are not given any place in ecological pyramid. मृत जीवियों को पारिस्थितिक पिरामिड में कोई भी स्थान नहीं दिया गया है। बिल्कुल सही है।
Pyramid of energy are always upright, ऊर्जा के पिरामिड सदैव खड़ी दिशा में आपके होते हैं। तो क्यों? क्योंकि यहाँ आपके क्या है, लिंडमान्स, लिंडमान्स आपके क्या लगता है, रूल आपके क्या होता है, फॉलो होता है, जो आपके कहता है क्या, ए बी सी और डी आपके ट्रॉफिक लेवल में अगर एनर्जी जा रही है तो 90% एनर्जी आपकी क्या हो जाती है, कंज्यूम हो जाती है, केवल 10% ही आपकी क्या होती है, ट्रांसफर होती है। तो ईच, ईच ट्रॉफिक लेवल पे आपके क्या है, एनर्जी का आपके क्या होता है, लॉस होता है। इसीलिए आपके क्या है, मैक्सिमम एनर्जी जो है वो आपके किसके पास होगी, प्रोड्यूसर के पास। इसीलिए ऑलवेज एनर्जी के जो पिरामिड होते हैं वो आपके क्या होते हैं, अपराइट होते हैं। सारे स्टेटमेंट बेटा कहां से हैं, एनसीईआरटी से हैं, और सारे स्टेटमेंट आपके क्या हैं बेटा, करेक्ट हैं। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर आपके कह रहा है क्या, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। भाई जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में आप क्या कहते हो कि डीएनए जो है वो आपके क्या है, डीएनए आपके क्या होता है बताओ, नेगेटिवली आपके क्या होता है, चार्ज होता है। तो ये आपके क्या है, पॉजिटिवली जो आपके क्या है, पॉजिटिव आपके काय की ओर, एनोड की ओर बेटा ये आपके क्या करते हैं, मूव करते हैं। जो छोटे फ्रेगमेंट्स होते हैं वो बहुत तेजी से जाते हैं, जबकि बड़े फ्रेगमेंट्स जो होते हैं वो स्लो आपके क्या करते हैं, मूव करते हैं। तो इसमें आप साइज के अकॉर्डिंग जो आपके क्या हैं, डीएनए के जो फ्रेगमेंट्स हैं उनको बेटा आप क्या करते हो, सेपरेट करते हो, ठीक है। तो यहाँ जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में आपके क्या होता है, separation of DNA fragments according to their size. तो डीएनए के खंडों का आकार के आधार पर आप क्या करते हो बेटा, पृथक्करण करते हो, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन आपको दिया हुआ है वो दिया हुआ है जेनेटिक इंजीनियरिंग से रिलेटेड, ठीक है। ये आपको कह रहा है क्या कि जेनेटिक इंजीनियरिंग आपके क्या है, पॉसिबल हुई है। Genetic engineering is possible because, ठीक है, we can cut DNA at specific site by endonuclease like RNase. भाई आपके हम डीएनए को एंडोन्यूक्लिएज जैसे आरएनएज, आरएनएज से थोड़ी काटते हैं बेटा, भाई आरएनएज आपके यहाँ क्या हो गया है, रॉन्ग हो गया है, कौन है, डीएनएज। फिर आप कहते हो क्या, restriction endonuclease purified from bacteria can be used in vitro. फिर आपके क्या है, प्रतिबंधित एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम जो जीवाणु से पृथक किए हैं उन्हें स्वपात्रीय माध्यम में अपन क्या कर सकते हैं, प्रयुक्त कर सकते हैं। बिल्कुल आप क्या कहते हो बेटा, यहां आपके आरई क्या होते हैं, एंजाइम, ठीक है। ये आरई एंजाइम जो हैं इनको आप पृथक करते हो किससे, बैक्टीरिया से, ठीक है। और इन बैक्टीरिया को आप काय में, इन बैक्टीरिया से जो पृथक ये आरई एंजाइम है इनका यूज आप इन विट्रो कल्चर में आप कर सकते हो, ठीक है।
पहली बात यहाँ आपको बायोटेक में आता ही है, इनको रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज क्यों कहते हैं? क्योंकि ये डीएनए में अंदर कट लगाते हैं और रेस्ट्रिक्टेड रीजन, रेस्ट्रिक्टेड रीजन कौन से होते हैं? आपके पैलिंड्रोमिक साइट, और पैलिंड्रोमिक साइट पे भी स्पेसिफिक आपके रेस्ट्रिक्शन, रेस्ट्रिक्शन साइट पे बेटा क्या लगाते हैं? कट लगाते हैं। फिर आप कहते हो इनको आइसोलेट अपन कहां से करते हैं, तो एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग अपन बात करें तो ये आपके कहां से, बैक्टीरिया जो है उसमें आपके क्या रहते हैं, प्रेजेंट रहते हैं। और बैक्टीरिया में ही आपके क्या है कि बैक्टीरिया को प्रोटेक्ट करते हैं किससे, बैक्टीरियोफेज से। जैसे ही आपके बैक्टीरियोफेज का डीएनए आता है तो ये बैक्टीरियोफेज के डीएनए को आपके क्या कर देते हैं, कट कर देते हैं। फिर आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा कि ये आपके बैक्टीरियल डीएनए को क्यों इफेक्ट नहीं करते, क्यों? क्योंकि बैक्टीरियल डीएनए की जो रेस्ट्रिक्शन साइट है उस पे आपके क्या है, मिथाइलेशन हो जाता है, जिससे रेस्ट्रिक्शन साइट आपके क्या रहती है बेटा, ब्लॉक रहती है, जिससे आपके सेफ रहता है किसका, बैक्टीरिया का खुद का आपके डीएनए। तो it means RE enzyme जो है वो प्रेजेंट रहते हैं बैक्टीरिया में, जो इसको प्रोटेक्ट करते हैं किससे, बैक्टीरियोफेज से। ठीक है, तो आपके जेनेटिक इंजीनियरिंग पॉसिबल हो पाया क्यों? क्योंकि रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम को आपने प्यूरिफाइड किया कहां से, बैक्टीरिया से, और इसको यूज कर सकते हो आपका में इन विट्रो मीडियम में। ठीक है बेटा, नेक्स्ट जो है क्वेश्चन वो अगर अपन बात करें तो देखो आपको क्या दिया हुआ है, सेलेक्ट रॉन्ग मैचिंग। ठीक है, गलत मिलान को आपको क्या करना है बेटा, चुनना है। पहला दिया हुआ है अहमद खान। अहमद खान जो है उन्होंने आपके क्या है, पॉलीथीन जो है उससे पॉलीब्लेडेड का क्या किया था, फॉर्मेशन किया था, और इसका यूज आपके किस पे, जो रोड से उनसे करने पर उसकी वाटर रिपेलिंग कैपेसिटी जो है वो बेटा आपके क्या हो गई थी, इंक्रीज हो गई थी। तो ये आपके क्या है, सही स्टेटमेंट है बिल्कुल, आपके, आपके क्या है, राइट मैच है। रमेश चंद्र डागर, ठीक है, रमेश चंद्र डागर जो है इंटीग्रेटेड ऑर्गेनिक फार्मिंग से आपसे के रिलेटेड थे, बिल्कुल थे रिलेटेड। इन्होंने आपके क्या है, सारी जगह कहीं आपके क्या हो रहा है, मधुमक्खी पालन हो रहा है, कहीं आपके फार्मिंग चल रही है, कहीं आपके क्या है, अलग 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 आपके कई अलग अलग चीजों को, एक का जो वेस्ट था भाई, कहीं आपके क्या कर रहा है, पशुपालन कर रहा है, तो एक का वेस्ट जो था वो आपके क्या है, दूसरे के लिए, जैसे आपने क्या है पशुपालन चल रहा है तो वो आपके फार्मिंग के लिए आपके क्या है फर्टिलाइजर का क्या करेगा, काम करेगा। तो इन्होंने आपके क्या है इस टाइप से इंटीग्रेटेड ऑर्गेनिक क्या की, फार्मिंग की, जो कि जीरो वेस्ट पे आपके क्या थी, बेस थी, यानी कि यहाँ अपशिष्ट पदार्थ जो है वो बहुत आपके क्या बनते थे, कम बनते थे। और इन्होंने आपको पता ही है हरियाणा किसान क्लब जो है उसको भी आपके क्या किया था, स्थापित किया था। आज आपके क्या है, इसमें बहुत सारे कृषक जो हैं, बहुत सारे फार्मर्स जो हैं इस ऑर्गेनाइजेशन से क्या हैं, जुड़े हुए हैं। कहाँ, हरियाणा में। तो ये भी आपके क्या है, सही है।
फिर है Amrita Devi Bishnoi conservation of forest, पता ही आपको कि वनों की रक्षा के लिए अमृता देवी और उनकी बेटियों ने किसके पेड़ों के लिपट कर, ट्री के लिपट कर अपनी जान दे दी थी, काय के लिए, फॉरेस्ट कंजर्वेशन के लिए। तो ये भी बेटा आपके क्या है, सही है। फिर है फार्मर्स ऑफ अकार्टा, भाई आपके क्या है, एफ ओ ए एम, ठीक है, फॉर्म जो था फ्रेंड्स ऑफ अकार्टा मार्स, वो आपके एयर पॉल्यूशन कंट्रोल से रिलेटेड आपके नहीं है, ठीक है। तो यहाँ रॉन्ग जो है वो आया आपके कौन सा, फोर्थ स्टेटमेंट जो है या फोर्थ मैचिंग जो है वो बेटा आपके क्या है, रॉन्ग है। फिर नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके consider the following and choose the correct answer. निम्न पर विचार कीजिए तथा सही उत्तर का आपके क्या करना है, आपको चयन करना है। Golgi apparatus principally performs the function of packaging material and transportation. Golgi उपकरण मुख्यतः पदार्थों के संवेष्टन यानी कि पैकेजिंग तथा स्थानांतरण का क्या करता है, कार्य करता है। सही है। गोल्जी बॉडी सबसे पहले प्रोसेस करता है, प्रोसेस के बाद आपके मटेरियल को पैक करता है, उसके बाद आपके क्या करता है, सिक्रीशन करता है। तो ये भी आपके क्या है, सही है। Golgi body is involved in intracellular delivery of vesicles to target. Golgi का पुटिकाओं के लक्ष्य तक अंतःकोशिकीय स्थानांतरण में आपके क्या होता है, सम्मिलित होता है, बिल्कुल सही है। Golgi body remains in close association with endoplasmic reticulum, बिल्कुल सही है। ग्लाइकोसाइलेशन करता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से, जो लिपिड और आपके क्या आते हैं, प्रोटीन्स आते हैं, उनको ग्लाइकोलिपिड और ग्लाइकोप्रोटीन की फॉर्म में बेटा आपके क्या करता है, पैकेजिंग करता है। तो तीनों के तीनों स्टेटमेंट आपके क्या हैं, करेक्ट हैं। तो A B and C R आपके क्या हैं, करेक्ट हैं, ठीक है बेटा। नेक्स्ट आपके क्वेश्चन है क्या, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर अपन बात करें तो आपको करना है मैच the following, ठीक है। इन फॉलोइंग्स को आपके क्या है, जो भी आपको दिए गए हैं इनको आपको क्या करना है बेटा, मैच करना है। चलो करें मैच। देखो क्या कहोगे आप, विनब्लास्टिन और कुरकुमिन, ठीक है। विनब्लास्टिन और कुरकुमिन जो है वो आपके क्या हैं, ड्रग्स हैं, ठीक है। अर्बिन और रिसिन्स जो हैं वो आपके क्या हैं बेटा, टॉक्सिन्स हैं। मोनोटर्पेन्स, डायटर्पेन्स ये आपके क्या हैं, टर्पिनॉइड्स हैं। इसके अलावा कॉनकैल्विन ए जो है वो आपके क्या हैं, लैक्टेंस। सीधे आपके एनसीईआरटी जो है उसका स्टेटमेंट है। तो फर्स्ट जो है उसका आपके क्या है, ड्रग, यानी कि फर्स्ट का क्या हो गया, सी। उसके बाद में सेकंड जो है उसका आपके क्या है, डी, ठीक है। फिर क्या है, थर्ड जो है उसका आपके क्या है, ए। तो आप मैच कर लो, सी डी या बी आ गया, नहीं, सी डी और ए, यानी कि आंसर आपके हो जाएगा कौन सा, सेकंड।
नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आप कहोगे complete the following equation by the putting one on following options, ठीक है। For a population to maintain a constant size, तो कांस्टेंट साइज में आप कहते हो क्या बर्थ, ठीक है, प्लस आने वालों की संख्या, जिसको अपन कहते हैं क्या, आप्रवासन, ठीक है, यानी कि इमिग्रेशन, ठीक है, बर्थ प्लस इमिग्रेशन, ये आपके क्या है, एक तो आपके मरने वालों यानी कि डेथ, प्लस आपके क्या है, छोड़ के जाने वालों यानी कि आपके इमिग्रेशन जो है उसके आपके क्या होनी चाहिए, इक्वल। यानी कि आपको एनसीईआरटी क्या कहती है, B plus आई जो है वो इक्वल होना चाहिए किसके, D plus E के। आ रही है बात समझ में? B plus आई जो है वो इक्वल होना चाहिए D plus E के। तो आप क्या कहते हो यहाँ, D plus E ये दे रखा, B plus आई, तो यहाँ आपके सीक्वेंस जो है वो आपके क्या है, करेक्ट मैचिंग जो है या करेक्ट आपके जो बैठ रहा है किसी भी पॉपुलेशन के साइज को बनाए रखने के लिए, एक तो जन्म, एक आने वालों की संख्या, दूसरा डेथ और छोड़कर जाने वालों की संख्या क्या हो, इक्वल हो, तो पॉपुलेशन का साइज बेटा आपके क्या बना रहता है, कांस्टेंट बना रहता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो आपको दे रखा है, with the respect of fungal sexual cycle choose the correct sequence of events. ये सीधा का सीधा आपके एनसीईआरटी के तीन स्टेटमेंट जो बना रखे हैं वहां से अपन ने बेटा लिया है। देखो वहां आपको ये क्या कह रहा है, सबसे पहले आपकी होती है क्या, सेल्स आपके क्या होती हैं, फ्यूज होती हैं, इसको अपन कहते हैं क्या, प्लाज्मोगेमी। प्लाज्मोगेमी के बाद में न्यूक्लियस फ्यूज होता है तो इसको अपन कहते हैं क्या, कैरियोगेमी। उसके बाद बेटा आपके क्या होता है, मियोसिस। तो प्लाज्मोगेमी हो जाएगी, कैरियोगेमी हो जाएगी और आपके क्या होगा, मियोसिस। देखो बेटा सेकंड जो है जिसमें से आपको क्या है 15 में से 10 करना है, वो थोड़ा सा लेंथी रहेगा, ठीक है, वो लेंथी रहेगा, इसीलिए तो आपको क्या है चॉइस दी गई है। तो वहां थोड़े से मैच the column वगैरह वगैरह करेक्ट स्टेटमेंट ऐसे क्वेश्चन आपके होंगे पक्का। नेक्स्ट अगर अपन बात करें, भैया आपके समझ में आ गया, पहले प्लाज्मोगेमी फिर कैरियोगेमी फिर आपके क्या होगा, मियोसिस। लास्ट क्वेश्चन की बेटा अपन बात करें तो फिर कह रहा है which of the following pairs is not correctly matched, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है। एडेनिन डेरिवेटिव आपके कौन, काइटेनिन होते हैं, बिल्कुल सही है। फिर है कैरोटिनॉइड्स डेरिवेटिव आपके कौन है, एबीए, ये भी सही है। टर्पीन्स आपके आईएए नहीं है, ठीक है, इंडोल एसिटिक एसिड आपके टर्पीन्स में नहीं आएगा। फिर आप कहोगे इंडोल कंपाउंड्स तो आपके कौन होगा, इंडोल ब्यूटारिक एसिड। तो यहाँ रॉन्ग जो होगा वो बेटा आपके कौन सा होगा, थर्ड।
आ रही है बात समझ में? तो ये सारे क्वेश्चन जो हैं बेटा एनसीईआरटी से उठाए गए। पेपर को थोड़ा सा आपके लेवल जो है वो आपके लेवल का रहे, आपका कॉन्फिडेंस जो है वो आपके क्या हो बेटा, बूस्टअप हो। क्यों मार्क्स अगर आपके बढ़िया आएंगे तो आपका कॉन्फिडेंस क्या रहेगा, बूस्टअप रहेगा। उस अकॉर्डिंग पेपर आपके क्या किया गया है, फ्रेम किया गया है। आपके मार्क्स बहुत अच्छे रहे होंगे, बहुत शानदार रहे होंगे। थोड़ा ऊपर नीचे अगर हुआ है तो बेटा don't worry, tension आप ना लें। अभी आपके दंगल सीरीज स्टार्ट हो रही है, वो भी totally NCERT based conceptual NEET oriented वहां क्या रहेंगे, क्वेश्चन रहेंगे। तो बढ़िया बेटा अच्छे से आप पेपर्स दें, बढ़िया बॉस के कांटेक्ट में रहते हुए आप क्या रहें, मोटिवेटेड रहें, अच्छा करें, अपना Best देने की कोशिश करें, अपने आप को बढ़िया हेल्दी रखें, हेल्दी एनवायरनमेंट में रखें और कोई भी नेगेटिव जो है विचार अपने जो माइंड है, नेगेटिव कोई भी थॉट्स अपने माइंड पे हावी आप ना होने दें। बढ़िया मोटिवेट रहें, शानदार बॉस से आप कांटेक्ट बनाए रखें। स्टूडेंट्स NEET 2021 आपका है, अपना है, हमारा है, CLC का है। 2021 को अपन फुटबॉल करके रहेंगे। ओके बेटा, जय CLC, जय जय CLC, Vijay CLC. Thank you.